हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। HSSC ने Haryana police sub inspector male का जो रिजल्ट निकाला था, फाइनल रिजल्ट आपको पता है आ चुका है। तो उसमें जिन भी कैंडिडेट्स ने नो जॉब का जो फाइव मार्क्स मिलते हैं सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के तहत कि घर में किसी की भी सरकारी जॉब नहीं थी, तो उसके लिए जो फाइव मार्क्स मिलते हैं उसके जाँच के लिए अब एक नोटिफिकेशन निकाल दिया है कि अब जितने भी कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने भी नो जॉब के पाँच नंबर लिए थे, ये सभी रोल नंबर दिए हैं, इनका सिलेक्शन हुआ है पाँच नंबर लेकर, तो इन्हें अब तहसीलदार से जो है अपना नो जॉब का सर्टिफिकेट अटेस्ट करवाकर 22 नवंबर 2021 को सुबह 9 बजे परेड ग्राउंड सेक्टर पाँच पंचकुला में लेकर जाना होगा, ताकि उनका जो सर्टिफिकेट है वो वेरीफाई हो हो सके। और इसके लिए बाकायदा एक ये एनेक्सर ई वन भी दिया है, ये आपको अटेस्ट करवा कर लेकर जाना है। नीचे आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन रिपोर्ट ऑफ नंबरदार या फिर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन का जो पार्षद होता है, रिपोर्ट ऑफ पटवारी और verified by tehsildar executive magistrate SDM। आपको पता है जब आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया था उस वक्त तो आपसे जो है सेल्फ अटेस्टेड ही मांग लिया था, लेकिन अब जब काफ़ी बच्चों ने इस पर मांग उठाई कि फेक फाइव मार्क्स लिए हुए हैं काफ़ी छात्रों ने, तो इसको इसको देखते हुए HSSC ने अब ये कदम उठाया है कि अब आपको ये जो जिनके भी फाइनल सिलेक्शन हो चुकी है उन्हें अब जो है तहसीलदार से या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट या फिर एसडीएम साहब से अपना ये पाँच मार्क्स का ये सर्टिफिकेट अटेस्ट करवाना होगा, तभी उन्हें फाइव मार्क्स मिलेंगे और उन्हें बाईस नवंबर को परेड ग्राउंड सेक्टर पाँच पंचकुला में पंचकुला में जाकर दिखाना होगा। और आपको मैं बता दूं, जो ये तो है सब इंस्पेक्टर मेल का, और इसके साथ साथ ही सब इंस्पेक्टर फीमेल के लिए भी नोटिस जारी किया गया है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये नोटिफिकेशन है सब इंस्पेक्टर फीमेल के लिए। तो इनका भी जो ये रोल नंबर दिए गए हैं, इनकी फाइनल सिलेक्शन हो चुकी है, इन्होंने भी फाइव मार्क्स लिए थे। तो अब इन्हें अपना ये सर्टिफिकेट जो है अटेस्ट करवाना होगा और इन्हें भी अब बाईस नवंबर को ही जाना होगा ताकि इन्हें भी फाइव मार्क्स मिल सकें। बाईस नवंबर 2021 को बारह बजे जाना है इन्होंने, इनका टाइम थोड़ा चेंज है और परेड ग्राउंड सेक्टर पाँच में ही जाना है। तो आप देख सकते हैं HSSC जो है सख्त कदम उठा रही है कि कोई भी फेक मार्क्स ना ले ले फाइव मार्क्स, तो उनके लिए ये नोटिफिकेशन जारी किया है। पीछे काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट हो रहे थे इसको लेकर कि HSSC वेरीफाई नहीं कर रही है, तो अब HSSC ने नोटिफिकेशन निकाल दिया है कि वेरीफाई किए जाएंगे फाइव मार्क्स जिन्होंने भी लिए हैं नो गवर्नमेंट जॉब के।